Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। देखिए, गर्मियाँ तो आ ही गई हैं। गर्मियों में इस तरह की कॉटन की ब्रा घर पे बनाए तो बात ही कुछ और है। तो देखिए, पुरानी शर्ट थी, जिसका फैब्रिक अच्छा था, कलर नहीं गया है, सब कुछ बहुत अच्छा, बस पहनी नहीं थी। तो इसका ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे एक कंफर्टेबल ब्रा में, जो कि बनाना बेहद ही आसान है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। देखिए, मैंने बटन्स ओपन कर लिए हैं और इसका जो बैक वाला पार्ट है इसे कट कर लेंगे। तो पूरा कट करके दिखाऊंगी तो वीडियो लंबा हो जाएगा। दो पार्ट्स ऐसे निकाल लेंगे, मेजरमेंट स्क्रीन पर शो कर दूंगी। मैं 42 साइज़ का बना रही हूँ, 42 को 4 से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा 10.5। तो 10.5 के मैं दो स्क्वायर पीस लूँगी, बाकी चार्ट मैं स्क्रीन पर शो कर दे रही हूँ। दो स्ट्रैप्स निकालेंगे शोल्डर के लिए, तो ये मैंने निकाले हैं 18 इंटू टू इंच के। दो स्ट्रैप्स निकाल लूँगी मैं। अब इस पर हम मार्किंग करेंगे तो 10.5 इंच का सेंटर मार्क लगाएंगे। तो देखिए 5.5 से एक पॉइंट कम ले लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम सेंटर पॉइंट हो जाएगा, तो इसका सेंटर पॉइंट लगा लेंगे। इसी तरीके से आप फोल्ड करके भी लगा सकते हो अगर आपको सेंटर पॉइंट निकालना नहीं आता है तो। तो चारों साइड्स में हम ऐसे ही सेंटर पॉइंट निकाल लेंगे। अब इस सेंटर पॉइंट को सेंटर पॉइंट से हम मिला देंगे। तो ये मैंने मिला दिया। अब इसकी खास मार्किंग करनी है। 1.5 इंच ऊपर से निशान लगाएंगे, 1.5 इंच नीचे से निशान लगाएंगे। इसी तरीके 1.5 इंच से ऊपर निशान लगाएंगे और इसी तरीके नीचे से 1.5 इंच पर निशान लगाएंगे। अब इस निशान से निशान को मिलाते हम थोड़ा सा गोलाई दे देंगे, हल्का सा सर्कल ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। इसी तरीके से ऊपर से भी गोलाई दे देंगे। ये मैंने गोलाई दे दिया। अब इस पॉइंट से 1 इंच पर निशान लगाएंगे, ये 1 इंच पर यहाँ से निशान लगाएंगे और यहाँ से हाफ हाफ इंच पर निशान लगाएंगे। हाफ इंच इधर लगाएंगे और हाफ इंच इधर साइड लगाएंगे। यहाँ से यहाँ गोलाई देते हुए हल्का सा निशान लगाएंगे। मैंने गोलाई दे दिया। यहाँ पर गोलाई नहीं लगाना, यहाँ पे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी है, तो ऐसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये 1.5 इंच हो गया, गोलाई दे दिया मैंने। यहाँ से 1 इंच हो गया और ऊपर से हाफ हाफ इंच हो गया। यहाँ से गोलाई दिया, यहाँ से स्ट्रेट लाइन। अब जहाँ जहाँ निशान लगाया है वहाँ से मैं इसको कट कर लूँगी।
तो मैंने कट कर लिया। इसी तरीके से दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए सीधा उल्टा ध्यान रखिएगा, ये हमारा नेक वाला पार्ट होगा जो ऊपर से गोलाई में है और ये हमारे कप्स बन जाएंगे। तो देखिए कपड़े की सीधी साइड को एक तरफ रखिएगा, अंदर की साइड। अगर प्रिंट सेम है तब तो कोई इशू नहीं है, अगर प्रिंट सेम नहीं है मतलब सीधा उल्टा वाला मैटर है तो आप इस तरीके से पलट के रखिएगा। तो ये मैंने पलट लिया है। सीधी साइड अंदर की तरफ है, उल्टी साइड बाहर की तरफ है। तो आप ऐसे मार्क लगा के भी कट कर सकते हो या आप पिन से सेट करके कट कर सकते हो। सेम ऐसे ही पीस निकालने हैं हमें। तो ये दो दो पीस हमारे रेडी हो गए। ये देखिए इस तरीके से इसको ऐसे रखेंगे, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा सिलाई कर लेंगे, इसे भी यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा सिलाई कर लेंगे। ये स्ट्रैप्स को हल्का सा फोल्ड करेंगे, पूरा स्टिच करके जैसे डोरी पलटते हैं वैसे ही पलट लेंगे। अब इसके नीचे हम टक्स डालेंगे, जो डार्ट्स डालते हैं उसी तरीके से। देखिए अब इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे। सेंटर पॉइंट निकला है। अब यहाँ से इसको ऐसे टर्न करेंगे, ऐसे फोल्ड करते हाफ इंच यहाँ निशान लगाएंगे और थ्री इंच पे ऊपर से निशान लगाएंगे। अब इस निशान को निशान से मिलाते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब इसी निशान पे हम कट कर लेंगे। मैंने कट कर लिया। अब यहाँ से यहाँ कॉर्नर से कॉर्नर मिलाते सिलाई लगा लेंगे। स्ट्रैप्स पे सिलाई लगा ली, इसे पलट लेंगे। देखिए नीचे दो डार्ट्स डाली है मैंने, स्टिच कर लिया दोनों को, जैसे ही किया वैसे दूसरा भी रेडी कर लिया। इसे भी पलट लिया है मैंने। दो इलास्टिक है, एक ये पतली वाली मास्क वाली और ये हाफ इंच वाली। तो ये हाफ इंच वाली मैं इसमें डालूंगी। सेफ्टी पिन की हेल्प से इंसर्ट कर लेंगे। फुली इलास्टिक ब्रा मैंने बनाया है पिछले वीडियो में, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप इलास्टिक डालने का तरीका देख लीजिएगा। तो एक एंड पे मैं स्टिच कर लूँगी ताकि अंदर ना जाए और पूरे कपड़े को ऐसे खींचते हुए रिंकल्स बनाएंगे। तो देखिए पूरा कपड़ा हमारा इलास्टिक में सेट हो गया। ऐसे ही इलास्टिक इंसर्ट की जाती है, दोनों में मैं ऐसे ही करके स्टिच कर लूँगी। आप इसे सिंपल पट्टी से फिनिश करेंगे पहले। ये इस तरीके से हमारे कप्स आ जाएंगे। 1.5 इंच की पट्टी लिए, स्ट्रेट पट्टी, और इसको इस तरीके से जैसे ब्लाउज़ में सिलते हैं ना, हुक बटन जो भी लगाना होता है उसके लिए बस इसी तरीके से यहाँ भी इसको स्टिच कर लेंगे। यहाँ से सिलाई चलाएंगे और इसको पलटते हुए फिनिशिंग से फोल्ड करके फिर से स्टिच कर लेंगे। तो दोनों साइड हमें ऐसे ही करना है, एक्स्ट्रा जो भी घटेगा बढ़ेगा उसे कट कर लेंगे।
यहाँ पे ऐसे सिलाई कर लेंगे, इसको भी फिक्स कर लेंगे सिल के। जो भी एक्स्ट्रा ऊपर बढ़ रहा था पट्टी वो मैंने कट कर लिया। तो इसी तरीके से दूसरा वाला भी मैंने पीस रेडी कर लिया है। ये देखिए इस तरीके से ये भी स्टिच कर लिया है मैंने। अब यहाँ से ये पूरा फिनिश करना होगा हमें। तो बचे हुए शर्ट के पीस से ही मैं इससे और एक पट्टी निकालूंगी। तो ज़्यादा कपड़ा वेस्ट नहीं करेंगे। तो इसके बैक साइड में जो कपड़ा बचा हुआ है इससे हम और एक पट्टी निकालेंगे। तो मैंने दो और एक पट्टी निकाली है। इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। देखिए ऐसे फोल्ड करेंगे और पूरा स्टिच करेंगे। ऐसे फोल्ड करने से हमारी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। यहाँ तक लास्ट तक बिल्कुल स्टिच कर लेंगे और पलट के फोल्ड कर लेंगे। यहाँ से यहाँ तक मैंने सिलाई लगा ली। अब इसको पलट के स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने स्टिच कर लिया। फिनिशिंग से हमारा बिल्कुल ये रेडी हो गया है। जैसे ये रेडी किया है वैसे दूसरा वाला भी रेडी कर लेंगे। मैंने दूसरा भी रेडी कर लिया है। तो आपकी मर्ज़ी है, आप हुक लगाओ चाहे बटन। नीचे से ऐसे स्टिच करेंगे, अंदर से फोल्ड करते पलट लेंगे और स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड ऐसे करना है। नाइन इंटू फाइव इंच के मैंने दो फैब्रिक लिए हैं, दो फैब्रिक के पीस। अब इसका बैक वाला पार्ट बनेगा तो हाफ इंच यहाँ टर्न हो जाएगा और हाफ इंच से यहाँ टर्न हो जाएगा और ये हमारा यहाँ पे सेट हो जाएगा बिल्कुल। ब्रा में पीछे पतला वाला साइड होता है तो हमें इसी तरीके से फैब्रिक को लेना पलटते हुए, सीधी साइड अंदर की तरफ, उल्टी साइड ऊपर की तरफ। यहाँ से मैं 2.5 इंच पर निशान लगाऊंगी। इस 2.5 वाले निशान को इससे मिला देंगे और ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब इसी लाइन पे कट कर लेंगे। ये मैंने इलास्टिक ली है वन इंच जो प्लाजो में डलती है, तो फाइव इंटू वन इंच की इलास्टिक है। फाइव इंच लंबी है और एक इंच चौड़ी है। तो इस तरीके से देखिए स्टिच करना है हमें। तो बैक पार्ट इस तरीके से आ जाएगा। आप अपनी पुरानी ब्रा से भी मेज़रमेंट ले सकते हो। तो मेरी जो पुरानी ब्रा है मैं उससे इसका मेज़रमेंट लेती हूँ। खींच कर मेज़रमेंट लीजिएगा और पुरानी ब्रा से ज़रूर मेज़रमेंट ले लीजिएगा एक बार, तो उससे कंफर्म हो जाएगा कितनी लेंथ रखनी है। मैं यहाँ पे इसको पिन से सेट कर लेती हूँ ताकि ये हिले ना मेज़रमेंट लेते समय। ये मैंने फिक्स कर लिया। अब इससे एक बार मेज़रमेंट ले लेंगे। जैसे मेरा ये सेवनटीन इंच आ रहा है तो सेवनटीन इंच का हाफ हो जाएगा एट पॉइंट फाइव, ठीक है। एट पॉइंट फाइव में आप वन पॉइंट फाइव और एक्स्ट्रा ऐड कर लीजिएगा। ये देखिए एट पॉइंट फाइव मेरा इतना है और वन पॉइंट फाइव मैंने एक्स्ट्रा ऐड कर लिया है कपड़े को। अब इस तरीके से फोल्ड करेंगे और पूरे पे किनारे किनारे फोल्ड करते स्टिच कर लेंगे। तो ये मेरा स्टिचिंग में चला जाएगा और ये पूरा एडजस्ट हो जाएगा कपड़ा यहाँ साइडों से।
एक साइड इधर और एक साइड इधर। ये देखिए मैंने सब स्टिच कर लिया है। अब इलास्टिक को ऐसे स्टिच करेंगे और टॉप स्टिच लगा लेंगे। इसे भी ऐसे स्टिच करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। देखिए मैंने स्टिच कर लिया। अब स्टिच कर लिया, इसको सीधा रखेंगे इलास्टिक वाले को और ये जो पोर्शन है इसको उल्टा कर लेंगे। यहाँ से स्टिच स्टिच करेंगे और टॉप पलट के टॉप स्टिच लगा लेंगे। इधर भी स्टिच करके टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो मैंने इसको स्टिच कर लिया। पिन से सेट है इसलिए ये फिक्स है। अब आपकी रिक्वायरमेंट, आपको हुक पसंद है या बटन, जो भी लगाना हो आप उसको लगा सकते हो। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से हमारा ये रेडी हुआ है। कम ज़्यादा अपने हिसाब से एडजस्ट करिएगा, मतलब आपको चौड़ा पसंद है चौड़ा रखिएगा, पतला पसंद है तो पतला रखिएगा। ब्रा के लिए बिल्कुल परफेक्ट था ये मेज़रमेंट। 1.5 इंच का इस डिस्टेंस लीजिएगा, इसको अंदर से फोल्ड करेंगे और फिनिशिंग से पक्का कर लेंगे। तो जहाँ मेरी इलास्टिक लगी वहाँ से 1.5 इंच का डिस्टेंस लिया है और स्टेप्स को स्टिच कर लिया है। ये देखिए, तो ये इलास्टिक की वजह से आपको पहनने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। और सामने आपको बटन या हुक अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से रखिएगा। मैं बटन ही लगाऊंगी क्योंकि मैंने शर्ट की जो बटन लगी थी मैंने वही यूज़ कर ली और वही शर्ट की बटन को टक कर लिया। देखिए इतनी कंफर्टेबल, इतनी खूबसूरत सी हमारी ब्रा बनी है और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, प्योर कॉटन की है और बनाना बहुत ईजी है। तो आप ज़रूर से ट्राई करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ है। पहनना बहुत आसान है। कभी-कभी पी-, पीछे बैक साइड हमारा हाथ नहीं पहुंचता है तो आप फ्रंट ओपनिंग वाली ब्रा पहनिए, ये बहुत अच्छी होती है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत कंफर्टेबल होती है। वीडियो हेल्पफुल रही होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.